हम जिस ब्रह्मांड में रहते हैं उसका विस्तार हो रहा है। हम इसे इसलिए जानते हैं क्योंकि हम देखते हैं कि आकाशगंगाएं और आकाशगंगाओं के समूह ब्रह्मांड में लगातार अलग होते जा रहे हैं। यह विस्तार तब से हो रहा है जब ब्रह्मांड का निर्माण 15 अरब साल पहले एक बहुत ही गर्म, घनी घटना में हुआ था जिसे Big Bang के नाम से जाना जाता है। पहले एस्ट्रोनॉमर्स का मानना था कि अंत में गुरुत्वाकर्षण के कारण ब्रह्मांड का विस्तार धीमा हो जाएगा और यह फिर से कोलैप्स हो जाएगा। हालांकि हबल टेलीस्कोप के डेटा ने सुझाव दिया कि ब्रह्मांड का विस्तार तेज हो रहा है। प्रकृति के चार fundamental forces gravitational force, weak nuclear force, electromagnetic force और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स हैं। काल्पनिक सिद्धांतों ने एक पांचवें फोर्स का प्रस्ताव दिया है जो विस्तार के लिए जिम्मेदार हो सकता है। एनर्जी के एक नए रूप को पेश किए बिना यह समझाने का कोई तरीका नहीं था कि एक एक्सेलरेटिंग ब्रह्मांड को कैसे मापा जा सकता है। एस्ट्रोनॉमर्स का मानना है कि तेज विस्तार दर एक रहस्यमय डार्क फोर्स या एनर्जी के कारण है जो आकाशगंगाओं को अलग कर रही है। यदि Dark Matter सबएटॉमिक पार्टिकल्स से बना है तो लाखों, संभवतः अरबों ऐसे पार्टिकल्स को पृथ्वी के प्रत्येक वर्ग सेंटीमीटर से प्रत्येक सेकंड में गुजरना होगा। कई प्रयोगों का उद्देश्य इस परिकल्पना का परीक्षण करना है। इस समय Dark Matter के पार्टिकल्स हमारे अंदर से गुजर रहे हैं। Dark Matter के बारे में हम जो जानते हैं वो यह है कि यह मौजूद है और यही इसके बारे में है। Dark Matter की खोज दशकों से चली आ रही है। तो Dark Matter और Dark Energy क्या है और यह News में क्यों है? आइए इस बारे में विस्तार से वीडियो में कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से जानते हैं। कृपया इस प्रश्न का उत्तर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में उत्तर लिखें। एपेनाइन पर्वत कहाँ स्थित है? A France, B Italy, C Switzerland या डी ऑस्ट्रिया। इस सवाल का जवाब आपको इस वीडियो के अंत में मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जब हम सोचते हैं कि हमारा ब्रह्मांड किस चीज से बना है, तो हम स्वचालित रूप से सितारों, ग्रहों और आकाशगंगाओं के बारे में सोचते हैं जो अंतरिक्ष में सुंदर रूप से घूमते हैं। जो पदार्थ हम अपने दैनिक जीवन में देखते हैं और अनुभव करते हैं, जो एटम से बना है और इस प्रकार साधारण माना जाता है, वास्तव में काफी रेयर है। हम जो कुछ भी देखते हैं, ग्रह, चंद्रमा, विशाल आकाशगंगाएं, आप, मैं, ब्रह्मांड का पाँच प्रतिशत से भी कम हिस्सा बनाते हैं। मैटर, जैसा कि हम जानते हैं कि इसमें ब्रह्मांड का पाँच प्रतिशत से भी कम हिस्सा शामिल है। शेष ब्रह्मांड पचानवे प्रतिशत, Dark Matter लगभग पच्चीस प्रतिशत और Dark Energy लगभग सत्तर प्रतिशत से बना Dark Universe है। इस खोज का श्रेय काफी हद तक खगोलशास्त्री वेरा रूबिन को जाता है।
जब लाइट किसी वस्तु पर पड़ती है तो उसका एक भाग रिफ्लेक्ट होता है और जब रिफ्लेक्टेड लाइट हमारी आंख में प्रवेश करती है तो हम वस्तु को देख पाते हैं। हालांकि जब लाइट Dark Matter पर पड़ती है तो वो आसानी से उसके माध्यम से चली जाती है। लाइट या कोई अन्य इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन या मैटर Dark Matter के साथ इंटरैक्ट नहीं करता है और इसलिए इसे देखा नहीं जा सकता है। इसलिए Dark Matter को Dark Matter कहा जाता है। चूंकि यह सामान्य मैटर की तरह लाइट के साथ इंटरैक्ट नहीं करता है, इसलिए इसे केवल इसके गुरुत्वाकर्षण प्रभावों के माध्यम से ही देखा जा सकता है। जबकि Dark Matter आकाशगंगाओं को एक साथ आकर्षित या होल्ड करता है, Dark Energy हमारे ब्रह्मांड के विस्तार का कारण बनती है। Albert Einstein पहले व्यक्ति थे जिन्होंने महसूस किया कि एम्प्टी स्पेस एम्प्टी नहीं है। Dark Matter के बारे में अधिक जाना जाता है क्योंकि इसके अस्तित्व का सुझाव 1920 के दशक की शुरुआत में दिया गया था, जबकि उन्नीस सौ अट्ठानवे तक Dark Energy की खोज नहीं की गई थी। हाल ही में शोधकर्ताओं की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने Dark Energy का डायरेक्ट पता लगाया है। XENON1T नाम का एक्सपेरिमेंट दुनिया का सबसे सेंसिटिव Dark Matter एक्सपेरिमेंट है और इसे italy में INFN Gran Sasso National Laboratory में गहरे भूमिगत रूप से संचालित किया गया था। XENON1T जैसे बड़े पैमाने के एक्सपेरिमेंट्स को Dark Matter का सीधे पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया है, जिसमें उन संकेतों को देखते हैं जब Dark Matter ऑर्डिनरी मैटर को हिट करता है। Dark Energy को खोजना और भी मुश्किल है। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के नेतृत्व में और जर्नल फिजिकल रिव्यू डी में रिपोर्ट किए गए एक नए अध्ययन से पता चलता है कि Dark Energy, रहस्यमय शक्ति जो ब्रह्मांड को गति देती है, XENON1T experiment से अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स के लिए जिम्मेदार हो सकती है। XENON1T experiment Italy के एपेनाइन पर्वत के नीचे है। ये अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स क्यों आए, इसका पता लगाने के लिए एक फिजिकल मॉडल का निर्माण किया। सूर्य के एक क्षेत्र में मजबूत चुंबकीय क्षेत्रों के साथ उत्पन्न Dark Energy पार्टिकल से ये अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स आ सकते हैं। हालांकि इस एक्सप्लेनेशन को कंफर्म करने के लिए भविष्य के एक्सपेरिमेंट्स की आवश्यकता होगी। शोधकर्ताओं का कहना है कि उनका अध्ययन Dark Energy का प्रत्यक्ष पता लगाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम हो सकता है। उनकी गणना से पता चलता है कि XENON1T जैसे प्रयोग, जिन्हें Dark Matter का पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया है, का उपयोग Dark Energy का पता लगाने के लिए भी किया जा सकता है। टीम को उम्मीद है कि XENON1T experiment में अपकमिंग अपग्रेड और इसी तरह के एक्सपेरिमेंट्स जैसे LUX-Zeplin Sanford underground research facility में स्थित एक next generation dark matter experiment है और particle and astrophysical xenon detector China Jinping underground laboratory सीधे मदद कर सकती है अगले दशक के भीतर Dark Energy का पता लगाने में।
भारत में झारखंड में एक अबैंडन्ड यूरेनियम माइन में स्थित Jaduguda lab dark matter के रहस्यों को उजागर करने के लिए समर्पित है। हमें अपने ज्ञात ब्रह्मांड में हर चीज और हर किसी की पूरी समझ को अनलॉक करने के लिए Dark Matter को समझने के लिए कड़ी मेहनत करते रहना होगा। इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर देख लेते हैं। एपेनाइन पर्वत कहाँ स्थित है? A France, B Italy, C Switzerland या डी ऑस्ट्रिया। italy की पर्वत श्रृंखलाएं एपेनाइन पर्वत और आल्प्स है। इन माउंटेन रेंजेस से italy को नेचुरल बाउंड्री, प्रोटेक्शन और नेचुरल रिसोर्सेज मिलता है। तो उत्तर है बी italy.